सैंतीस रुपया पचहत्तर पैसा का स्टॉक उन्नीस सौ निन्यानवे में एक शामिल था इसका बोलबाला, जब धीरू भाई अंबानी सिर्फ रिलायंस कंपनी नाम था एक। उसके बाद जब ये बंटवारा हुआ, उसके बाद बंटवारे से पहले इस स्टॉक का कीमत बढ़कर हुआ था सत्ताईस सौ के आसपास, सत्ताईस सौ सत्ताईस रुपया के आसपास। ये देखिए सत्ताईस सौ सत्तर के आसपास। उसके बाद ये बहुत बड़ा इन्वेस्टर को धक्का लगा और लोग बर्बाद हो गए। आज के डेट में ये है नौ रुपया साठ पैसा। अब ये RelienceCapital लिमिटेड की बात कर रहा हूँ दोस्तों। RelienceCapital को ख़रीदने की होड़ में दो कंपनी थे, पिरामल इंटरप्राइजेज और कोमिया फाइनेंशियल होल्डिंग्स। अब जो है आपको मैं बता दूं, ये एक बहुत बड़ी RelienceCapital limited news update की तीन कंपनी और लाइन में लग गई और ये दो कंपनियां बाहर चली गई, पिरामल इंटरप्राइजेज और कोमिया फाइनेंशियल होल्डिंग्स। ये अब इस नियम कानून से बाहर चले गए। अब जो है हिंदुजा हिंदुजा लिमिटेड और टोरेंट फार्मा और ओकेट्री, तीन कंपनियां शामिल हो गई रेस में कि ये कंपनी खरीदने की होड़ में। तो चलिए देखते हैं कि क्या ये कंपनी कौन किसके हाथ लगता है और जिसके हाथ भी लगेगा RelienceCapital, जो शेयर धारक अभी भी आशा बनाए हुए हैं। ये देखिए यहाँ से गिरने के बाद कैसे लोग बर्बाद हुए हैं और आज क्लोज हो गया, कुछ भी सेल बिक्री कुछ भी नहीं है इसका। और आप एक सप्ताह की बात करें तो ये स्टॉक की नज़र सबकी है कि कौन खरीदता है, उसके बाद देखा जाएगा। तो चलिए हम भी देखते हैं, हम तो इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं रखते हैं, लेकिन अपडेट करना ज़रूरी है। जिसको RelienceCapital कुछ ही दिनों महीने महीने पहले इसकी बहुत तेज़ी, इसीलिए मैं बार बार कहता हूँ तो किसी का वीडियो देखकर, किसी की खबर देखकर कभी भी STOCKMARKET में नहीं आना चाहिए। और देखिए ग्यारह रुपये का स्टॉक था ये तेईस नवंबर को, और वहाँ से अपर सर्किट लगा के सीधे यहाँ बंद हो गया जीरो पे। आज नौ रुपया साठ पैसा का स्टॉक। पहली बार आए हैं Intraday Tech Mumbai MBAVKSINGH channel पर, तो आप ज़रूर पिछला वीडियो ज़रूर देखिए और ऐसे अपडेट हम देते रहते हैं ताकि आपको भारी नुकसान से बचाया जा सकते हैं। तो ऐसे स्टॉक्स के बारे में और ऐसे कंपनियों से सावधान रहिए जो सिर्फ दिखावा करते हैं और मैनेजमेंट की गड़बड़ी, एक्सपेंसेस खर्चा ज़्यादा, जिस कंपनी का खर्च ज़्यादा मुनाफा कम, और ऐश मस्ती में जब बीतेगी तो क्या होगा हाल। और ऐसे गवर्नमेंट की जो खजाना खाली करके लोन ऋण लेकर और ये कंपनियां ऐश मस्त करती है, जिसका भुगतान आम आदमी के जीवन पर भी पड़ता है। टैक्स, इनकम टैक्स देने वाले लोग जो कंपनी को लोन मिलता है बैंकों से, कहाँ से मिलता है, ये सारे सवाल जवाब मिला है। Stockmarket में बहुत सारी त्रुटियां हैं जो आपको ख़त्म हो रहा धीरे धीरे। सेबी ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया दोस्तों, बाई बैक पॉलिसी को ख़त्म करने की, उसके लिए बहुत ही सराहना करते हैं MBAVKSINGH, Intraday Tech Mumbai MBAVKSINGH की तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। 2023 की शुभकामनाएं। आप सभी को स्वस्थ रहें, ईश्वर से हम यही कामना करते हैं, क्योंकि हेल्थ is wealth.